दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal. ऐसा शायद अपने आप में पहली बार हुआ होगा कि एक उद्योगपति जिनका खुद का अपना चैनल है वो दूसरे मीडिया समूह को इंटरव्यू दे रहे हों। gautam adani, देशी नहीं एशिया के इन सबसे रईस उद्योगपति ने एनडीटीवी खरीद तो लिया, लेकिन जब इंटरव्यू देने की बारी आई तो अपने चैनल को नहीं दिया, देश के सबसे बड़े मीडिया समूह को दिया। ये इंटरव्यू टीवी के साथ साथ समूह के मैगजीन में भी छापा गया है। दोस्तों, gautam adani ने वैसे तो अपने इस इंटरव्यू में कई बातें कही, लेकिन एक बात जो बोली वो अंधभक्तों को बहुत बुरी लगने वाली है, बहुत तगड़ी। पिछले आठ सालों में देश की हर समस्या के लिए बीजेपी क्या बोलती है? पिछली सरकारों को दोष दोष देती है। देखा होगा आपने, खासतौर पर बीजेपी प्रवक्ता हर सवाल पर सत्तर साल सत्तर साल यही रट लगाते हैं। लेकिन आज देश ही नहीं दुनिया के इस सबसे बड़े उद्योगपतियों में से एक gautam adani ने इस पर जो जवाब दिया है वो शायद बीजेपी को अच्छा नहीं लगेगा। जब इंटरव्यू के दौरान gautam adani से पूछा गया कि क्या adani ग्रुप की ग्रोथ के पीछे PM modi का हाथ है, क्योंकि ऐसे बहुत सारी बातें आपके लिए कही जाती हैं, इस पर adani ने कहा, मेरी पेशेवर सफलता किसी एक नेता के कारण नहीं है, बल्कि तीन दशकों से ज्यादा समय के दौरान अलग-अलग सरकारों की नीतियों और संस्थागत सुधारों के कारण है। बताइए, यहाँ बीजेपी बार-बार देश को ये बताती थकती नहीं है कि देश में जो हो रहा है वो पिछले आठ सालों में ही हो रहा है, और यहाँ gautam adani खुद स्वीकार कर रहे हैं कि उनकी सफलता किसी एक नेता या सरकार की वजह से नहीं है, वो तो पिछले तीस सालों में अलग-अलग सरकारों ने जो देश के लिए फैसले लिए, नीतियां बनाई, उसकी वजह से है। इसके अलावा gautam adani ने आगे कहा, कई लोगों को जानकर आश्चर्य होगा कि मेरा सफर तब शुरू हुआ जब राजीव गांधी देश के प्रधानमंत्री थे, जब उन्होंने एग्जिम पॉलिसी को बढ़ावा दिया और पहली बार कई चीजें ओजीएल यानी ओपन जनरल लाइसेंस लिस्ट में आई। इससे मुझे एक्सपोर्ट हाउस शुरू करने में मदद मिली। अगर वो ना होते तो मेरी शुरुआत ऐसी ना होती। तो gautam adani नाम लेकर साफ-साफ कह रहे हैं कि जहां वो आज हैं उस सफर की शुरुआत, पहला माइलस्टोन राजीव गांधी की नीतियों की वजह से हुआ। वैसे ये भी बड़ा दिलचस्प है नहीं, क्योंकि आज जिस राजीव गांधी की नीतियों को gautam adani अपनी शुरुआती सफलता की वजह मानते हैं, उनके बेटे राहुल गांधी modi सरकार की आलोचना करने के लिए क्या बोलते हैं? adani अंबानी की सरकार है। केवल राजीव गांधी नहीं, gautam adani ने उन्नीस सौ इक्यानवे की कांग्रेस की नरसिम्हा सरकार को भी अपनी सफलता का श्रेय दिया, जिसमें उस वक्त के देश के वित्त मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने देश को नए आर्थिक सुधारों की सौगात दी थी। दोस्तों, इसके अलावा जब gautam adani से पूछा गया कि इन दिनों आपकी कई तरह की आलोचना देश में होती है तो इसे आप किस तरह से लेते हैं, तो gautam adani का जवाब सुनिए। वो कहते हैं, gautam adani एक लोकतांत्रिक भारत का प्रोडक्ट है। विरोध, आलोचना और आरोप ये सब एक जीवंत लोकतंत्र का अहम हिस्सा है, बल्कि यही तो लोकतंत्र को परिभाषित करते हैं। मैं मानता हूं कि हमारे लोकतंत्र ने हमें आर्थिक आजादी दी है, अब उसमें हम शिकायत नहीं कर सकते। मैंने ऐसी आलोचना कई बार झेली है और इसे लेकर मेरा दिमाग काफी खुला हुआ है। मैं मानता हूं कि ना तो मैं परफेक्ट हूं, ना ही हमेशा सही। हर आलोचना मुझे एक अवसर देती है खुद में सुधार लाने के लिए। कितनी अच्छी बात है नहीं? देश के विरोध और आलोचनाओं को लेकर gautam adani कितना ओपन है। देश के लोगों को उनसे वाकई सीखना चाहिए, खासतौर पर बीजेपी समर्थकों को, जो बात बात पर हमारे जैसे आलोचना करने वालों को, सवाल पूछने वालों को पाकिस्तान भेजने का मशवरा दे देते हैं, राष्ट्र विरोधी कह देते हैं। नहीं दोस्तों, ये पूरा का पूरा इंटरव्यू एक पीआर एक्सरसाइज से ज्यादा कुछ नहीं लगता, सब दिख रहा था। लेकिन इसमें भी गौर से समझे ना तो एक बात पता चलती है कि किसी भी एक उद्योगपति को भले ही किसी एक खास सरकार से या किसी एक नेता से कभी बड़ा फायदा मिल जाए, कोई किसी के बहुत करीब हो जाए, लेकिन सार्वजनिक तौर पर वो उद्योगपति उस एक नेता को अपना पूरा श्रेय देने से बचता है, कोई भी हो चाहे। gautam adani ने जो बात कही वो गलत भी नहीं है। आज देश में जो मल्टी मिलीनियर हैं, जितने भी हैं, सारे के सारे क्या आठ साल में पहुंचे हैं यहाँ तक? पर सारे मल्टी मिलीनियर जितने भी बने वो आठ ही साल में बने हैं, नहीं ना? सरकारें भले ही हमारे यहाँ हर पाँच साल में बदलती रहती हैं, लेकिन हर सरकार इंडस्ट्री को लेकर कमोबेश एक ही तरह का लचीला रुख रखती है, इसीलिए वही रुख इंडस्ट्री भी सरकारों को लेकर रखती है। आरोप प्रत्यारोप राजनीतिक रूप से एक दूसरे पर लोग भले ही करें, लेकिन सरकार जब बदलती है तो ऐसा नहीं है कि वो किसी खास इंडस्ट्रियलिस्ट या किसी खास कंपनी या किसी खास शख्स के खिलाफ काम करती हो। उसकी कोशिश होती है कि वो इंडस्ट्री को साथ लेके चले और इंडस्ट्री की भी कोशिश होती है कि वो सरकार के साथ चले। यही gautam adani की इंटरव्यू का लबोलुबाब लगता है। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं, comment बॉक्स में जरूर लिखिएगा। चैनल को ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें और अब यूट्यूब ने हमें थैंक्स का भी ऑप्शन दे दिया है, जिसके जरिए आप हमारे फ्री जर्नलिज्म को सपोर्ट कर सकते हैं।